हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश हैं, स्वस्थ हैं और मस्त हैं। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। मैं बहुत बहुत खुश हूँ और आप सभी का मैं आ, कहते हैं ना कि इतना सारा शुक्रिया अदा आप सभी को मैं करना चाहती हूँ। और मैं आज फिर से एक रीडिंग लेके आई हूँ और इस रीडिंग का थीम है आ, जो कि सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, एक प्लानिंग करना। ओके, एक मुझे मैं मैं बस थोड़ी देर मेडिटेशन करती हूँ, मेडिटेशन भी नहीं करती हूँ, बस मुझे इंटरव्यूली आपको पता ही है कि बहुत ज़्यादा इंट्यूशन मेरा हाई रहता है, तो मुझे बस वहीं से मैसेज मिलते हैं। ओके, और आपको रीडिंग जो मेरा एक मैसेज आया आप सभी के लिए कि अब आपको कौन सी रणनीति के तहत आपको काम करने की ज़रूरत है, ठीक है। आपको आपका परमेश्वर कौन सी रणनीति आपको बनाने के लिए बोल रहा है। रणनीति मीन्स अपने लिए प्लानिंग करना, स्ट्रेटजी बनाना, अपने लिए एक जैसे कहते हैं ना एक शेड्यूल तय करना, उसको आ, उसको जैसे कहते हैं ना माइंड में रखना और उसके तहत काम करना। ओके, तो आज का मेरा रीडिंग का थीम यही है कि आपका परमेश्वर आपको कौन सी रणनीति बनाने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है। और टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आपके सामने जब भी आती है यकीन मानिए, विश्वास करिए, यूनिवर्स आपका परमेश्वर आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर बताना ज़रूर चाहता है, ठीक है। और आप इसको कभी भी देख सकते हो। ओके, और यहाँ पर मैंने दो कार्ड रखे हुए हैं, दो पाइल रखी हुई है, इसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है। मैं बार बार बोलती हूँ, हर रीडिंग में बोलती हूँ, नहीं कर पाते हो आप दोनों पाइल देखो, ठीक है। मैं पाइल यहाँ पर आपको शो कर देती हूँ। ये है pile number one, door to personal healing and happiness. Okay, pile number one. अगर चूज़ नहीं कर पाते हो तो वीडियो को पॉज कर लिया करो आप और उसके बाद आप देख लिया करो। अदरवाइज नहीं कर पा रहे हो फिर भी तो आप पूरी रीडिंग देखो दोनों पाइल की, और जो मैसेज आपसे रेजोनेट हो जाते हैं उन्हें रख लेना, जो नहीं होते वो किसी और के लिए छोड़ देना। ये pile number two, man holding a queen. Okay, man holding a queen. Okay, इसमें से आप एक सिलेक्ट कर लो। इसका टाइम स्टैंड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, वहां से आप देख लेना। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहीं से आपको देखना है। कमेंट सेक्शन से कभी भी बुकिंग नहीं करानी है, ठीक है। कमेंट सेक्शन से कुछ भी नंबर नहीं लेना है आपको कि यहाँ पर कॉल करो, सब आपके साथ चीटिंग हो सकती है, फ्रॉड हो सकता है, ठीक है। तो चलते हैं रीडिंग की तरफ और आ, मुझे यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा हैप्पी लग रहा है इस वक्त, पता नहीं क्यों मुझे एनर्जी फील हो रही है कि उसको जैसे कुछ बहुत बड़ी गुड न्यूज़ मिल गई है या कुछ ऐसा पता चला है उसको अपने बारे में, जैसे कहते हैं ना उसकी खुशी का ठिकाना नहीं है। पता नहीं क्यों मैं मैं फील कर रही हूँ यहाँ पर। ओके <laughs> तो बहुत बहुत बधाई हो जिसके लिए भी कुछ आ, नया कुछ आया है उसकी लाइफ में। आ, ओके हो सकता है किसी का बर्थडे हो या बर्थडे आ रहा हो तो उसी के लिए हो यहाँ पर। ओके तो यहाँ पर मैं पाइल नंबर वन से स्टार्ट करती हूँ रीडिंग कि आपको कौन सी रणनीति के तहत आपको काम करने की ज़रूरत है, आपका परमेश्वर आपको क्या बताना चाहते हैं, ठीक है। तो चलते हैं पाइल नंबर वन की तरफ। हाय पाइल नंबर वन, तो जिसने भी ये door personal healing and happiness का कार्ड चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और pile number one please please video को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर किया करो, ताकि ये आपकी फैमिली है, ये जितनी बड़ी फैमिली होगी आपको उतना ही आ, मतलब यहाँ पर आप अच्छे से अपनी चीज़ों को जान पाओगे, समझ पाओगे। ओके, क्योंकि ये एक सोल फैमिली है, तो जितना आप अपनी सोल से कनेक्ट होगे, समझ रहे हो मैं बोलना क्या चाहती हूँ, जितना आप जैसी सोल से आप मिलोगे ना, उतनी ही आप अपनी, आपकी जो सच्चाई है, आपकी जो प्योरिटी है, आपकी जो खूबियां हैं, जो कुछ भी पॉजिटिव है आपके अंदर, जो कुदरत का दिया हुआ है, आप तभी समझ पाओगे। पाइल नंबर वन, ओके। तो यहाँ पर मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ आपके लिए कि आपको कौन सी रणनीति बनाने की ज़रूरत है, क्या प्लानिंग आपको करने की ज़रूरत है, आपका परमेश्वर आपको क्या बताना चाहता है। सबसे बड़ी बात यह है कि देखो रणनीति हम कहाँ पर बनाते हैं, जब हमारे लिए कुछ बहुत बड़ा बहुत बड़ा कुछ यूनिवर्स प्लान करता है हमारे लिए, परमेश्वर हमारे लिए कुछ प्लान करता है, ठीक है। तो डेफिनेटली बस आप ये समझ लीजिए पाइल नंबर वन कि आपके लिए जैसे कुछ प्लान किया गया था, ठीक है, आपके लिए कुछ ऐसी जैसे रणनीति के तहत आपके साथ काम किया गया था, ये यूनिवर्स भी कर सकता है आपके साथ, या आपका जिस धर्म से भी हो आप, ठीक है, उस धर्म को अपने परमेश्वर को मानकर उनसे आप इस तरह से कनेक्ट कर सकते हो। तो वो एक प्लानिंग के तहत जो किया जा रहा था ना, वो एक जैसे कहते हैं ना कि कुछ चीज़ें अब आपके सामने खुलने वाली हैं, कुछ ऐसा है जो अभी तक बंद था, आपसे हिडन उन्होंने कुछ रख रखा था, ठीक है, तो वो कुछ ओपन होगा आपके सामने। और सबसे बड़ी बात यह है कि आ, ये जो खुल रहा है आपके लिए, कोई गेट खुल रहा है आपके लिए, कोई दरवाज़ा आपके लिए खुल रहा है वहाँ पर, वो उसके खुलने से आप देखोगे कि आपकी आपकी खुशियों के बीच में जितनी भी ब्लॉकेज थे या जितनी भी रुकावटें थी, वो सब आप देखोगे कि वो कहते हैं ना कि पता नहीं कहाँ छू हो गई हैं वो, ठीक है? क्योंकि उसको जैसे जैसे कहते हैं ना कि फील करते हैं, हर चीज़ को देखो फीलिंग ही की जाती है। खुशी को भी क्या होता है, फील किया जा सकता है, ठीक है? खुशी को एक हम कैसे सेलिब्रेट करते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, इंजॉय करते हैं, उसको फील करते हैं ना। और हीलिंग हीलिंग यही होती है कि जब हमारी हीलिंग हो जाती है, ठीक है, तभी हम किसी भी चीज़ में उसको फील कर पाते हैं, अपने खुशियों को उसको फील करना, ठीक है। तो यही यही चीज़ें आपके आपके जैसे कहते हैं ना कि वो आ, वो दरवाज़ा आपका खुल चुका है, आपकी तरफ खुल चुका है। बहुत सारी हीलिंग, खुशियाँ आपकी तरफ यहाँ पर आपका परमेश्वर आपको बताना चाहता है, ठीक है। अब करना क्या है आपको, जो चीज़ें आ रही हैं आपकी तरफ, बहुत सारी ब्लेसिंग्स आ रही हैं, खुशियाँ आ रही हैं, अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं, क्योंकि गेट खुल चुका है यहाँ पर आपके लिए। डेफिनेटली पाइल नंबर वन आप ये लगा लीजिए, मतलब एक से यहाँ पे अभी ए वन या टू मंथ बाद आप देखोगे कि आपकी लाइफ में अमेजिंग चेंज हो रहे हैं, जो मैं यहाँ पर इंट्यूशन से मैसेज पिक कर रही हूँ इंट्यूटिवली, ठीक है। बहुत बहुत बड़े मेजर बदलाव आप अपने अंदर यहाँ पर देखने वाले हो, क्योंकि आ, कुदरत खुद आपको यहाँ पर, और उसके लिए रणनीति आपको बनानी है कि जो चीज़ें आ रही हैं, पॉजिटिव आ रही हैं, उन्हें व्यवस्थित करना सीख जाओ। उन्हें उन्हें जैसे कहते हैं ना, एक डायरी मेंटेन करो आप अपनी, खुद भी जैसे कहते हैं ना कि खुद आपको खुद को भी फिट होने की ज़रूरत है यहाँ पर। और गॉड मैं यहीं से मैसेज देती हूँ तो कार्ड से कैसे दूंगी? <laughs> चलो मैं इसको रखती हूँ, हाँ ठीक है। और आपको इस सेंटेंस को मैं पूरा कर देती हूँ कि आपको सिर्फ अपनी हेल्थ पर भी फोकस करना, अपनी हेल्थ को भी मेंटेन करने की ज़रूरत है। जैसे कहते हैं ना कि हर चीज़ में हंड्रेड परसेंट अपना देना, और वो दे भी पाओगे, लेकिन उसके लिए प्लानिंग करने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। अब मैं देखती हूँ यहाँ पर कार्ड से आपका आपको कौन सी रणनीति बनाने के लिए बोल रहा है, कौन सी रणनीति के तहत चलना है आपको, कौन सी रणनीति, क्योंकि आपकी तरफ है ना हीलिंग आ रही है, खुशियाँ आ रही हैं, मतलब एक बहुत मुझे मुझे ऐसा लग रहा है अभी कुछ कुछ घंटों में शायद आपको कुछ बहुत बड़ी गुड न्यूज़ भी मिल सकती है पाइल नंबर वन आपके लिए। सेवन नंबर है यहाँ पर, seven three and four, seven number बहुत ज़्यादा स्पेशल हो आप यहाँ पर, ठीक है। तो एक कहते हैं ना, कुदरत जब हमको देता है, छप्पड़ फाड़ के देता है, तो उसको मैनेज करना भी तो आना चाहिए ना, तो उसको बैलेंस बैलेंस करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओ गॉड <laughs> यहाँ पर टू ऑफ कप्स। अब मैं क्या बोलूँ बताइए। सबसे बड़ी बात आपकी, जैसे कहते हैं ना कि एक ऐसा कोई पर्सन आ रहा है आपकी तरफ जो आपको बहुत बहुत खुशी देने वाला है। और मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ये पर्सन शायद आप शायद यूनिवर्स से मांग रहे थे या कुछ ऐसा, आ, जैसे इससे दूर थे, जैसे कहते हैं ना कि दूर पास होते हुए भी किसी से दूर रहना, ठीक है, कि एक हमारे दिल में तो रहता है लेकिन दिमाग में भी रहता है, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि एक डिस्टेंस हमारी रहती है यहाँ पर कि हम चाह कर भी उसे कह नहीं पाते हैं, चाह कर भी शायद बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती जो दोनों के बीच में एक दीवार बन के खड़ी रहती, एक मिसअंडरस्टैंडिंग को मैं यहाँ पर फील कर रही हूँ। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आपके लिए वो एक जैसे कहते हैं ना कुदरत, यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि दो ए, एक ही एक ही सोल है यहाँ पर, सोलमेट, ठीक है, एक जैसे कहते हैं ना कि सोलमेट आपका मिल रहा है यहाँ पर, जो मैंने अभी इस कार्ड से, my God thank you universe, thank you so much, मैंने यहाँ पर इस कार्ड से बोला आपकी सोल फैमिली, आपकी सोल फैमिली बड़ी होएगी। यस, ये यहाँ पर वही है कि आप कोई आप ही की तरह, आप ही का पर्सन जैसा, आप ही जैसी सोल है, ऐसा पर्सन आपकी नज़दीक आ रहा है यहाँ पर। और बहुत वो पर्सन ऐसा होगा जो आपको बहुत, जैसे कहते हैं ना कि कुदरत का भेजा हुआ है वो, बस इतना मान लो, जैसी आपकी थिंकिंग है, जैसी आपकी सोच है, जैसे आपके विचार हैं यहाँ पर, ठीक है। किसी की शादी हो रही है, जैसे किसी किसी को पसंद कर रहे हो आप यहाँ पर और वो आपकी लाइफ में आप उसको लाना चाहते हो, या कुछ ऐसा चीज़ें हो रही थी बीच में जो समझ नहीं पा रहे थे, वो क्लियर होगा यहाँ पर, ठीक है। एक जैसे कहते हैं ना कि दो आत्माएं आपस में मिल रही हैं, दो विचार आपस में एक साथ मिल रहे हैं, दो चीज़ें जैसे एक शेयर हो जाता है, चीज़ों का जैसे कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर मैं कुछ देख रही हूँ कि कोई मर्ज हो रहा है आपस में, कोई मिल रहा है आपस में यहाँ पर, वो खुशी आप महसूस करोगे, उसको आप यहाँ पर महसूस करने वाले हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि कुदरत इस चीज़ में कुदरत हस्तक्षेप कर रहा है, कुदरत का एक जैसे कहते हैं ना कुदरत इन्वॉल्व है इन सब चीज़ों में, ठीक है। आपका परमेश्वर आपको परमिशन दे रहा है, परमिशन इस चीज़ की दे रहा है वो आपको कि अब आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ आप खुशी-खुशी आप रह सकते हो, जो चाहो आप कर सकते हो, क्योंकि कुछ आपकी चीज़ें बीच में ऐसी थी जो अभी तक शायद आपको आपस में आने से रोक रही थी, ठीक है। ये यहाँ पर आ, किसी की तरफ सोलमेट आ रहा है, किसी आ, कोई ऑफर कर सकता है आपको, ये किसी तरह का ऑफर आ रहा है जो आपको बहुत बहुत खुश करेगा और बहुत आगे तक जाने वाला है ये रिलेशन, ठीक है। एक जैसे कहते हैं ना कि दिल की तमन्ना, ये आपकी दिल की तमन्ना पूरी होने वाली है। आपको रणनीति क्या बनानी है, रणनीति अब आपको यहाँ पर पता है क्या करने की ज़रूरत है कि जैसे कहते हैं ना कि हमारी तरफ कोई खुशी आती है, कोई ऐसी एक ऐसा हमें आशीर्वाद कुदरत का हमें जब मिल जाता है ना, तो उसको उसको क्या करते हैं, उसको एंजॉय करते हैं ना, आपको वही करना है, उसके साथ एंजॉय करना है, ठीक है। तो आप प्लानिंग करो कैसे इसके साथ, कैसे इसके साथ जैसे कहते हैं टाइम स्पेंड <laughs> करना है, कैसे इसके साथ अपनी फीलिंग को शेयर करना है, कैसे अपनी दिल की बातों को इस तक पहुंचानी है, ठीक है, कैसे आप इससे और ज़्यादा अपनी दिल की मन की बातों को कह सकते हो, क्योंकि वक्त है आपका। कुदरत बोल रहा है कि अब इसके लिए प्लानिंग आपको करने की ज़रूरत है, कुदरत चाहता है यहाँ पर, ठीक है। किसी की यहाँ पर होगा, किसी की कुंडली अवेकनिंग हो रही है यहाँ पर, ठीक है। कुंडली अवेकनिंग होने पर जैसे कहते हैं ना कि उसका, और कोई देखो यहाँ पर मैं दो जो चीज़ें देख रही हूँ, कोई सोलमेट जर्नी पर भी है, कोई ट्विन फ्लेम जर्नी पर भी है। तो किसी का सोलमेट आ रहा है और किसी का ट्विन फ्लेम से जैसे कहते हैं ना कि दो सोल आपस में एक हो रही है, जैसे वो होती एक ही है, लेकिन ट्विन फ्लेम जर्नी में क्या होता है, एक सोल को अलग कर दिया जाता है, उसका सोल का एक पार्ट अलग और एक पार्ट अलग, ठीक है। Divine feminine energy, divine masculine energy, दोनों को अलग अलग कर दिया जाता है। लेकिन जब वो फिर मर्ज हो जाती है, एक साथ मिल जाती है, मैं कुछ इसी तरह का एक मिलन यहाँ पर देख रही हूँ, ओके। और ये बहुत बहुत जैसे कहते हैं ना कि ये कुदरत का आ, कुदरत का करिश्मा होने वाला है आपके साथ, कुदरत, और आप भी फील करोगे इसके आने से, इस पर्सन के आने से आपकी फैमिली में है ना बहुत अलग सा चेंज होगा, बहुत अलग सा बदलाव आप महसूस करोगे। और एक जैसे कहते हैं ना कि खास तौर पर आप कहाँ फील करोगे, आप अपना हार्ट चक्रा, आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है जो अभी तक ब्लॉक था आपका हार्ट चक्रा। आप देखोगे कि आ, आप बिना बात के कोई खुशी नहीं है, फिर भी आप बहुत खुश होने वाले हो यहाँ पर। ये कोई ऐसा पर्सन किसी की लाइफ में आ रहा है, एस ऑफ सोर्ड्स। डेफिनेटली मैं प्लानिंग की रणनीति की बात कर रही हूँ और ये वही कार्ड आया है। सोर्स हमें यही बताता है, ठीक है। रणनीति कहाँ से की जाती है? माइंड से की जाती है, दिमाग से की जाती है। हमारे विचार, हमारी थॉट्स जब ये हमारे साथ होते हैं तो हम डेफिनेटली एक ऐसी आ, ऐसा प्लान हम कर पाते अपने खुद के लिए जो हमारे लिए बहुत फ्यूचर में जाकर बहुत कारगर साबित होता है। वो हमारे लिए बहुत कुछ हमें उससे प्रॉफिट यहाँ पर मिलता है। तो आपको आपका परमेश्वर यहाँ पर बोल रहा है कि अब आपको ये रणनीति बनानी है कि मतलब कहते हैं ना कि आपके माइंड से बहुत क्रिएटिव आइडिया आ सकते हैं, तो उस क्रिएटिविटी पे अपने थॉट्स पर आपको शक नहीं करना है, आपको उस पर शंका नहीं करनी है, जो भी आता है उस पर बिलीव यहाँ पर करने की ज़रूरत है। क्योंकि यहाँ पर देखो कहते हैं ना कि आपका दिमाग, मैं सच बता रही हूँ, आपका दिमाग आपसे बातें कर सकता है, बहुत बहुत क्रिएटिव आइडिया आएंगे, बहुत प्लानिंग जैसे करते हो ना कि आप अलग बैठे बैठे अलग तरह की प्लानिंग कर सकते हो। ओके, तो वो जो आता है ना उस पर शक मत करना, उस पर विश्वास आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका माइंड आपकी प्लानिंग जो कर रहे हो ना वही कर रहा है, ठीक है। सिर्फ आपको उसको जैसे गौर फरमाना है, उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है आपको, बाकी सब कुदरत पे छोड़ देना है आपको। आपकी लाइफ में यहाँ पर एक बात बताऊं, आपकी ज़िंदगी में जितनी भी प्रॉब्लम थी, या जैसे कहते हैं ना हेल्थ से रिलेटेड या लव लाइफ से या रिलेशन से रिलेटेड, हर चीज़ यहाँ पर कुदरत आपकी क्लियर करने वाला है। एक जैसे कहते हैं ना कि आप अपने खुद के लिए, खुद के जैसे कहते हैं ना कि ईश्वर ने आपको कुछ ऐसे, अम, कुछ ऐसी जैसे कहते हैं ना कि एक ऐसा गिफ्ट्स दे दिया है जिसके तहत आप अपनी आगे की रणनीति आप खुद बनाओगे। आप खुद अपने जैसे कहते हैं ना कि अपनी, अम, रुकावटों को, अपनी ब्लॉकेज को आप खुद वहाँ पर अपने दिमाग के थ्रू, अपने विचारों के थ्रू, अपनी रणनीति के थ्रू आप उसको ख़त्म करोगे। जब वो कहते हैं ना कि हमारा दिमाग हमारे साथ देता है और चीज़ें, अ, विचार हमारे ऐसे हो जाते हैं, बहुत पॉजिटिव हम अपने आप में सोचने लगते हैं, तो फिर हमें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो आपको अपने ऊपर विश्वास बस यहाँ पर आपको करने की ज़रूरत है, बाकी सब काम आप खुद जैसे कहते हैं ना कि अपने दिमाग के ऊपर छोड़ दो। आप कुछ अपने फ्यूचर के बारे में बहुत बहुत बड़ी जैसे कहते हैं ना प्लानिंग आप करने वाले हो। प्लानिंग आप करोगे शायद यहाँ पर आप अपने, अ, जैसे कहते हैं ना कि अपने लाइफ पार्टनर के लिए या किसी के लिए भी जिसमें आपको क्लियरिटी मिले, वो रणनीति आपको बनाने के लिए बोला जा रहा है, जिसमें आपको सक्सेस भी मिलेगी, सफलता भी मिलेगी। बहुत कुछ इसके लिए एक जैसे कहते हैं ना कि क्लियरिटी, अ, जब हमें मिल जाती है ना, तो बहुत कुछ हमारे अंदर एक ऐसे रास्ते ऐसे खुल जाते हैं जहां पर हमें आगे की तरफ, ग्रोथ की तरफ हमें लेकर जाते हैं। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेगी जो आपको बहुत आगे की तरफ लेकर जाएगी। एक बहुत बड़ी पावर है आपके हाथ में, उस पावर को मिस मत होने देना। Okay, nine of swords, yes definitely. मैं सच बताऊं ना कि आपको किस रणनीति के तहत आपको काम करने की ज़रूरत है। अब आपको जैसे कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ में, अ, अभी तक आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप बैलेंस नहीं बिठा पा रहे थे, किसी चीज़ को आप क्लियर करना चाहते थे लेकिन क्लियर नहीं कर पा रहे थे। एक जैसे कहते हैं ना कि प्रॉपर उसको सही तरीके से बिठाना, एक रणनीति बनाना, ठीक है? और जैसे कहते हैं ना कि हमारा जब दिमाग शांति में होता है, पीस में होता है, तो तभी हम चीज़ों को समझ पाते हैं और जान पाते हैं। और तभी हम अपनी जहाँ पर हमें समझने की ज़रूरत है, जब हम हमारा माइंड शांति में रहता है ना, तभी हम चीज़ों को समझेंगे। लेकिन अभी तक शायद आप उस उस स्थिति में थे ही नहीं कि आप कुछ अच्छा सोच पाओ, कुछ प्लानिंग कर पाओ। अभी तक शायद आप जैसे कहते हैं ना कि कोई आ, कोई किसी भी तरह की जैसे नेगेटिविटी, एंजाइटी उसमें फंसे हुए थे, लेकिन यहाँ पर हर चीज़ आपकी क्लियर हो रही है। रणनीति आपको अब यहाँ पर यही बनानी है कि अब आपका जैसे कहते हैं ना कि बहुत बहुत पॉजिटिव हो रहा है आपकी लाइफ में, उसको कैसे मैनेज करना है। अब तो बस यहाँ पर जो मैं फील कर रही हूँ कि भाई दुख दिन बीते रे भैया अब सुख आयो रे। <laughs> मैं वहाँ <laughs> आया है गाना। ओके, जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे थे, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा कि कब ये मेरी लाइफ में आएगा, कब ये होगा, तो उसके लिए भाई आपको रणनीति आपको बनाने की ज़रूरत है कि वो बहुत जल्दी आपकी लाइफ में आ रहा है। सारी प्रॉब्लम जिसकी वजह से आप मेंटली डिस्टर्ब थे या कुछ ऐसा हो रहा था जिससे आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, लेकिन अब आपको उसी के लिए आपको रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है। ओके, अब आप सोचना, मुझे नहीं लग रहा कि आप कुछ ऐसा नेगेटिव सोचोगे जो आपको लॉस में लेकर जाएगा, जिसकी वजह से आपकी हेल्थ पर इफेक्ट आएगा। ठीक है, पास्ट में शायद कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब हुए होंगे, तो यहाँ पर अब आपको प्लानिंग यहाँ पर अब ये करना है, रणनीति ये बनाना है कि इस सिचुएशन से कैसे निकला जाए, और वो होगी भी, क्लियर होगी वो आपकी लाइफ में। इस सिचुएशन से कैसे निकला जाए, कैसे क्लियर किया जाए। ओके, टू कार्ड्स आए। ओ, the fool and the five four of wands. My God, देखो रणनीति पता आपको अब आपको क्या बनाने की ज़रूरत है कि देखो भाई मैं क्लियर बोल रही हूँ यहाँ पर आपके लिए फ्रेंड्स कि अब आपको अब आपको जैसे कहते हैं ना कि उसके बारे में तो जो पास्ट में जो कुछ भी हुआ आपके साथ में, जो भी गलत हुआ है, कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से आप बहुत मेंटली डिस्टर्ब हुए हो और बहुत जैसे कहते हैं लो एनर्जी में रहे हो, मैं जैसे एनजाइटी वगैरह जो कुछ भी है वो सब कुछ क्लियर हो रहा है। आप एक न्यू बिगनिंग की तरफ जा रहे हो, एक, एक ऐसी ज़िंदगी की ऐसी शुरुआत हो रही है आपकी जहाँ पर कोई भी ब्लॉकेज नहीं है, कोई भी दुख नहीं है, कोई संकट नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, एक जैसे कहते हैं ना अपने लाइफ पार्टनर को लेकर बस आप खुशी खुशी आगे की तरफ आप अपनी ज़िंदगी को आगे की तरफ लेकर जा रहे हो।
अब आपको रणनीति क्या बनानी है कि फ्यूचर में हमें कैसे कैसे खुश रहना है अपने परिवार के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपनी हेल्थ के लिए, इसको कैसे मेंटेन रखने की ज़रूरत है। एक अच्छी सोच है ना, पॉजिटिव माइंड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो आपको, वो कहते हैं ना, वो आइडिया आएंगे आपको, क्योंकि अब आपके पता है क्या हो गया, आपका माइंड बहुत हेल्दी हो गया है, अच्छी सोच वाला हो गया है यहाँ पर। और प्लस जिसकी वजह से आप परेशान थे वो पर्सन भी आपकी लाइफ में आ चुका है। रणनीति आपको पता है आपका परमेश्वर क्या बोल रहा है कि बच्चे अब आपको अपनी लाइफ के बारे में सोचना, अपने फ्यूचर के बारे में सोचना है। ज़िंदगी में फ्यूचर में आपको क्या करने की ज़रूरत है उसके ऊपर सोच विचार करने की ज़रूरत है आपको। कुछ नया, कुछ नया करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो पर्सन आ रहा है ना आपकी लाइफ में, ये बहुत सारी पॉजिटिविटी लेकर आ रहा है आपकी लाइफ में, जो आपको जैसे कहते हैं ना कि एक नए रास्ते की तरफ लेकर जाएगा, एक नई जर्नी की तरफ लेकर आएगा। जो कोई भी पर्सन आ रहा है आपकी लाइफ में, ये एक रणनीति उसी के तहत आपको बनाने की ज़रूरत है कि आपकी, जैसे कहते हैं ना, आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिव चेंजेस होने वाले हैं, बैलेंस हो रहे हो आप यहाँ पर। यहाँ पर पता है अब आपके अंदर किसी भी तरह का कोई डर नहीं है, कोई भय नहीं है आपके अंदर। अब आप जो चाहो वो, जैसे कहते हैं ना कि एक अम, हर सुख को महसूस करने वाले, हर प्रेम को आप महसूस करने वाले। अब तो बस आप अपनी प्लानिंग करो भाई कि कैसे एंजॉय करना है, एक दूसरे के साथ कैसे प्लानिंग करनी है, कैसे खुश रहना है, कैसे आगे बढ़ना है, कैसे घर बनाना है, कैसे फैमिली प्लानिंग करना है। मुझे नहीं पता किसके साथ ही रीडिंग रेजोनेट होगी। ओके, क्योंकि यहाँ पर आपकी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत हो रही है, न्यू बिगनिंग हो रही है। ठीक है, जैसे कहते हैं ना कि एक न्यू बर्थ हो रहा है आपका, इस नेगेटिविटी से आप बाहर निकल रहे हो। और जैसे कहते हैं ना कि इस इस ब्लॉकेज से आप बाहर निकल रहे हो और एक हर चीज़ जैसे नई नई आपकी लाइफ में आ रही है यहाँ पर। एक जैसे कहते हैं ना कि बच्चे का फिर से जन्म हो रहा है, तो बच्चा कैसे कैसे रणनीति बनाता है, मुझे अब ये करना है, मुझे स्कूल <laughs> जाना है, सेम वही प्रोसेस आपको आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत पॉजिटिविटी है, बहुत ग्रोथ है आपके अंदर, बहुत जैसे कहते हैं ना कि उत्साह से भरे हुए हो आप यहाँ पर, अभी फुल एनर्जी में हो आप यहाँ पर।
तो देखो किसी के लिए मैसेज यहाँ पर ये भी है कि इतनी पॉजिटिविटी, इतनी खुशियाँ, इतनी अबंडेंस आ रही है ना, तो थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना कि फिर मैं बोलूँगी हमें प्लानिंग के तहत काम करना चाहिए, हमें उसके लिए प्लानिंग करना चाहिए, हमें इतने खुश नहीं होना चाहिए, इतना मग्न नहीं होना चाहिए कि आगे का भी ख्याल ना रहे। बेशक आप मतलब बहुत क्लियर हो आप अपनी लाइफ में और क्लियर होगे, रणनीति आप डेफिनेटली आप बनाओगे, बहुत बढ़िया बढ़िया आप, अ, जैसे कहते हैं ना प्लानिंग आप करने वाले हो। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कहाँ कहीं से कुछ खजाना मिला है आपको। ओके, आपके घर में बहुत पॉजिटिविटी आ रही है, बहुत ग्रोथ है, अबंडेंस है यहाँ पर। लाइफ को कैसे जिया जाता है, लाइफ को कैसे इंजॉय किया जाता है, वो अब आप यहाँ पर फील करोगे, उसको महसूस आप यहाँ पर करोगे, क्योंकि अबंडेंस भी आ रही है यहाँ पर। और उसके लिए जैसे कहते हैं ना कि जब कोई अबंडेंस आती, खुशी आती है, तो उसके लिए हमें प्लानिंग करनी पड़ती है, रणनीति हमें बनानी पड़ती है, तभी उसको हम आगे जाकर फ्यूचर में हम उसको, उसको और ज़्यादा महसूस कर सकते हैं, उसको फील कर सकते हैं हम यहाँ पर। ठीक है, एक क्लियरिटी, बहुत क्लियरिटी आपके अंदर यहाँ पर आ रही है। एंड मैं यहाँ पर ओशो से लेती हूँ। थोड़ा सा सोच समझ कर आपको चलने की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि जैसे कहते हैं ना कि, अ, बच्चा कहीं से अंधेरे में से निकला है और प्रकाश की तरफ आया है, तो प्रकाश जब कैसा आ, आ, सीधा आंखों पर पड़ता है तो हमें कुछ दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो थोड़ा सा रुक जाओ, थम जाओ, फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा प्लानिंग करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है यहाँ पर। खुशी तो आ रही है, लेकिन इतने जैसे कहते हैं ना कि इतना आप ज़िंदगी को एक अलग ही नज़रिए से आप देखने वाले हो, ठीक है। एक नज़रिया अलग ही रहेगा, आपके थॉट्स अलग रहेंगे, आपके विचार अलग रहेंगे। शायद पास्ट में किसी पर्सन की वजह से आप परेशान हुए थे तो उसके विचार, वो भी विचार आपके बदलते हुए नज़र आ रहे हैं मुझे। और ये जो क्लियरिटी है ना, ये जो आप जो रणनीति बनाओगे किसी पार्टनर के बारे में, अपने लाइफ पार्टनर के बारे में, अपनी न्यू बिगनिंग के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में, ये बहुत जल्दी आपकी तरफ आ रही है। जैसे कहते हैं ना कि कोई स्पीड, बहुत स्पीड है, रफ्तार है आपके अंदर यहाँ पर। और मैं एक बात बताऊं कि ये जो पॉजिटिविटी आ रही है ना आपके अंदर, एक न्यू बिगनिंग की तरफ जा रहे हो, ये बहुत बहुत रफ्तार से आप जा रहे हो, ठीक है। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा, अ, जैसे कहते हैं ना कि चीज़ों को महसूस करो थोड़ा सा।
ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एकदम कुछ आपको मिल सकता है। ट्रस्ट, बस देखो है ना, डरना नहीं है किसी भी चीज़ से। जितना आप विश्वास करोगे अपने ऊपर, ठीक है, उतनी ही, जैसे कहते हैं ना कि उतनी ही उड़ान आप भरोगे। लेकिन जैसे कहते हैं ना कि जब हम ज़्यादा ऊंचाइयों पे होते हैं, हमें जब बहुत ज़्यादा सक्सेस मिल जाती है, हमारी, हमें जैसे क्लियरिटी मिल जाती है, सबसे बड़ी हमारे दिमाग में, जिसके जो पहले आप सोच नहीं पा रहे थे, प्रॉपर आप प्लान नहीं कर पा रहे थे, रणनीति नहीं बना पा रहे थे किसी पार्टनर के लिए, अपने घर के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, तो जैसे कहते हैं ना कि वो होगा, पर ट्रस्ट करना है आपको। ट्रस्ट आपको ये भी करने के लिए बोला जा रहा है कि आप उस ऊंचाइयों तक जाओगे, उस सक्सेस तक जाओगे और जो आप चाहते हो वो मिलेगा भी आपको। लेकिन जब जाओगे तो उसके लिए जब उसे फील करोगे, महसूस करोगे, तो एक कहते हैं ना कि जब हमें पोजीशन मिल जाती है हमें, ठीक है, और सक्सेस हमें मिल जाती है, तो उसे मेंटेन करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, मेंटेन करना। तो बस उसी को आपको रणनीति वही बनानी है आपको। जो कुछ भी आपकी लाइफ में आ रहा है, न्यू बिगनिंग आ रही है, क्लियरिटी आ रही है, अबंडेंस आ रही है, तो उसे मेंटेन करने की ज़रूरत है, ठीक है। बहुत कुछ बदल रहा है आपकी लाइफ में यहाँ पर। तो जब कहते हैं ना कि बदलाव होते हैं, चेंज होते हैं, तो वो ऐसे ही नहीं हो जाते। हमारे, हमें अपने सोच विचार भी बदलने की ज़रूरत होती है। न्यू विजन, यस। आप है ना जो अभी तक सोच विचार कर रहे थे ना, अब आपका मुझे, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपका नज़रिया बिल्कुल चेंज होने वाला है। आप अपने आप को अलग ही नज़रिए से, आप खुद भी अपने आप को देखोगे, प्लस आप दूसरों को भी उसी नज़रिए से आप देखने वाले हो। ओके, आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना आपके अंदर एक, जैसे कहते हैं ना कि कुछ करने का जज्बा आ रहा है आपके अंदर, एक आप एक ऐसी, जैसे कहते हैं ना कि पहले जा शायद कुछ करना चाहते थे, बहुत क्रिएटिविटी थी आपके अंदर, ठीक है। आप ज़िंदगी में जैसे कहते हैं ना कि खुशियों को महसूस करना चाहते थे, क्लियरिटी चाहते थे आप अपनी लाइफ में, तो वो निकलने वाला है, वो, वो चीज़ें आने वाली हैं आपकी लाइफ में। यहाँ पर न्यू विज़न, कुछ बहुत कुछ आपको जैसे कहते हैं ना नया आपकी लाइफ में होगा यहाँ पर, नई चीज़ें ऐड हो रही हैं यहाँ पर।
और वो खुद आप यहाँ पर क्रिएट करोगे। तो इसके लिए आपको रणनीति बनाने की ज़रूरत है, ट्रस्ट करना है बस, ठीक है, और जो भी अपने, अपने ऊपर विश्वास करना है। थंडर बिल्ड, यस, एक जब कहते हैं ना माय गॉड, ये पता है कि जब हमारी लाइफ में कोई चीज़ें चली जाती हैं और बहुत दुख तकलीफ देकर जाती हैं, लेकिन जब वापस यू टर्न मारती हैं ना खुशियाँ, सॉरी, जो चली हुई, जो चली गई हैं चीज़ आपकी लाइफ से, खुशियाँ चली गई हैं, प्रेम चला गया है, ऐसे कहते हैं ना कि एक अच्छे विचार, अच्छी सोच, ये शायद आप मेंटेन नहीं कर पा रहे थे, तो वही चीज़ यू टर्न मार रही है आपकी लाइफ में, ठीक है। एक जैसे कहते हैं ना कि वापस आपको, अम, एक जैसे हम कुछ किसी की शादी हो रही है, ठीक है, और उसको ज़िंदगी में अब आगे की तरफ क्या करना है, उसको प्लान करने की, उसको रणनीति यहाँ पर बनाने की ज़रूरत है। जैसे कुछ बिगड़ गया था आपकी लाइफ से, कुछ गिर चुका था, रिलेशन से कह लो, कुछ भी कह लो यहाँ पर, लेकिन अब वक्त है उसका, जैसे कहते हैं ना, उसका फिर से खड़ा होना, उसको फिर से एक नया रूप देना, फिर से आगे की तरफ यहाँ पर चलना। जैसे किसी बच्चे को जैसे, अ, उसको समझा दिया जाता है कि अब आगे से ऐसी गलती नहीं करना, ठीक है। हर चीज़ को जैसे कहते हैं ना कि हर चीज़ को, अ, किसी की एक वैल्यू होती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है पास्ट में कि शायद आपने किसी चीज़ की वैल्यू नहीं करी थी, या वैल्यू को जैसे, जैसे और किसी की नहीं, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है खुद की, अपने आप की ही यहाँ पर। तो कुदरत ने शायद आपको पहले वो समझाया है कि पहले खुद की वैल्यू करो आप यहाँ पर, आप अपनी खुशी को जानो, अपनी खुशी को समझो यहाँ पर, ओके, और फिर आपको वो सब कुछ दिया जाएगा जो आप चाहते हो अपनी लाइफ से। तो बहुत कुछ गया है, टूटा है, बिखरा है आपकी लाइफ से, लेकिन वापस उसको खड़ा करने के लिए, अपने आप को खड़ा करने के लिए, खुश रखने के लिए, उसके लिए जो रणनीति आपको बनानी है, क्योंकि सब कुछ फिर से तैयार हो रहा है। मानो कोई बिल्डिंग, बिल्डिंग बनानी है हमें, तो उसका पहले मैप तैयार किया जाता है, उसका ढांचा तैयार किया जाता है। सेम वही प्रोसेस आपको अपने बारे में यहाँ पर करने की ज़रूरत है।
ठीक है, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कोई अपने घर के लिए भी प्लानिंग करेगा, जैसे कहते हैं ना कि उसके बारे में सोच विचार करेंगे कि हाँ मुझे मेरा घर आ, किस तरीके से यहाँ पर रखना है। देख का लास्ट कार्ड है सेलिब्रेशन। डेफिनेटली आपकी लाइफ में बहुत सेलिब्रेशन आ रहा है, तो भाई उसको कैसे एंजॉय करना है, कैसे सेलिब्रेट करना है, वो आपको देखने की ज़रूरत है। उसके लिए रणनीति आपको बनाने की ज़रूरत है। ज़्यादा से ज़्यादा बस आपको खुश रहना, जितना खुश रहोगे उतने पॉजिटिव रहोगे, और जितने पॉजिटिव रहोगे आपके दिमाग से वो उतने ही क्रिएटिव आइडिया आएंगे, क्लियर रहेंगे, और उसी के तहत आप अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत यहाँ पर करोगे। एक्शन, यस, हम्म, आपको रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है कि अब जैसे कहते हैं ना कि अब आपको एक्शन लेना है, ठीक है, एक्शन लेना है। और लेकिन जब हम कैसे नहीं, एक्शन लेने से पहले हम क्या सोचते हैं, कुछ प्लान करते हैं ना डेफिनेटली कि हम भाग तो रहे, लेकिन किस लिए भाग रहे, क्यों भाग रहे, क्या करना है हमें आगे, हाँ, तो उसके लिए बोला जा रहा है आपको। ग्रोथ है आपकी लाइफ में। यहाँ पर एक जब कहते हैं ना कि हम अपनी ज़िंदगी के जब कुछ अहम फैसले ज़िंदगी के जैसे कहते हैं ना कि बहुत बड़े-बड़े मेजर बदलाव होने लगते हैं, तो हमें वो बदलाव के तहत कुछ हमारे भी कर्तव्य बनते हैं कि उस बदलाव के तहत हमें भी कुछ प्लानिंग करनी पड़ती है, वरना वो जैसे कहते हैं ना कि वो नयापन फिर हम महसूस नहीं कर पाते। ओके, कम्युनिटी, यस, आपको जैसे कहते हैं ना कि अब आप, पहली बात तो मैं ये देख रही हूँ कि आप है ना उस ऊर्जा में बैठे हो कि अब आप बैलेंस हो। मैं सच बताऊँ, इतने बैलेंस हो आप कि अब आप एक्शन ले रहे हो, अपनी खुशी की तरफ बढ़ रहे हो, ट्रस्ट कर रहे हो आप यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि इतने जैसे कहते हैं ना कि कोई, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कोई यहाँ पर सेलिब्रिटी भी देख रहा है इस रीडिंग को, तो जो भी आपका ड्रीम था वो ड्रीम्स यहाँ पर पूरा ज़रूर होगा आपका यहाँ पर, लेकिन उसके लिए आपको रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है।
कोई यहाँ पर फैशन डिज़ाइनर भी देख रहा है इस रीडिंग को, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो भी आप सोच विचार करते हो, ठीक है, सोचते हो, तो उसे एवं ही मत छोड़ो। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप सोचते हो और लिख के मतलब सोच कर छोड़ देते हो, नहीं रहता है दिमाग में, तो उसको लिख लो आप कहीं पर भी, ठीक है। और आपको उसके तहत आपको काम करने की ज़रूरत है। बहुत सारी ब्लेसिंग्स आ रही है आपकी तरफ और बहुत सारी खुशियाँ आ रही हैं, सेलिब्रेशन आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो जब कहते हैं ना कि आप है ना, आप उसके, मुझे ऐसा लग रहा है किसी के घर में कुछ फंक्शन वगैरह है, ठीक है, तो उसके लिए आप यहाँ पर रणनीति आपको उसके लिए बनाते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, ठीक है। कोई जर्नी कर रहा है, शायद घूमने जा रहा है, तो उसके लिए भी मुझे ऐसा लग रहा है वो भी उसके लिए प्लानिंग कर रहे हो आप यहाँ पर, ठीक है। द वर्ल्ड, ये पाइल नंबर वन आप है ना, बस आपको जैसे कहते हैं ना कि बहुत बड़ा मेजर चेंज आपकी लाइफ में होने वाला है और जो मेजर चेंज हो रहा है ना, उसके लिए आपको रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। कि आपका जो आप सोच विचार करते हो, जो जहाँ पर आपका ध्यान है, उस तक पहुँचना कैसे है, उसे अचीव कैसे करना है, है ना, उसके लिए आपको रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है। डेफिनेटली आप है ना एक एक्शन ले चुके हो, आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ चुके हो। आप बस सिर्फ आपका ध्यान है ना एक ऐसी जगह पर लगा हुआ है जहाँ पर बहुत कुछ एक बड़ी प्लानिंग के तहत आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना, काम भी करने वाले हो। एक बहुत बड़ा प्लान कुछ करोगे आप अपनी लाइफ में। ओके, पाइल नंबर वन, तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती तो please please like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर Mahadev. Hi pile number two, तो पाइल नंबर टू जिसने भी मेन होल्डिंग का क्वीन का कार्ड चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और pile number two please video को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जिसे भी personal reading चाहिए मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, और ठीक है, ये भी वो का फर्स्ट पाइल भी नंबर सेवन था और सेकंड पाइल भी नंबर सेवन, वो थर्टी फोर था, ये फोर्टी थ्री। क्या बात है। ओके, <laughs> पाइल नंबर टू, यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि कौन सी रणनीति आपको बनाने के लिए, ठीक है, आपका परमेश्वर। सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी लाइफ में ना बहुत ज़्यादा अबंडेंस आ रही है, ग्रोथ आ रही है, ठीक है। आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना आप बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप अपनी ग्रोथ को, और जैसे कहते हैं ना कि एक आ, एक में आपका जो मैनिफेस्ट करते हो ना, वो मैनिफेस्टेशन जो आपका बहुत काम करता है और वो पूरा होने वाला है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको कुछ अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं और आपकी कुछ बहुत बड़ी विश यहाँ पर पूरी होने वाली है, या किसी प्रॉपर्टी से रिलेटेड या किसी ऐसी कोई ऐसी विश है आपकी जो काफ़ी लंबे टाइम से आप चाह रहे हो अपनी, ठीक है। और जो कहते हैं ना कि एक एक जैसे बहुत जैसे बहुत बड़ा सपना होता है आपका, ठीक है, तो ये वही है। कुछ चीज़ें आपके हाथ में हैं, ठीक है, कुछ चीज़ें आपके हाथ में हैं, ओके। तो यहाँ पर जो भी फाइनेंशियली आपकी बहुत ग्रोथ होने वाली, मुझे ऐसा लग रहा है फाइनेंशियली आप बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी आपके अंदर आ रही है। यस, प्लानिंग क्या करना है आपको? प्लानिंग यही करना है कि जब कुदरत हमें देता है इत, इतना मतलब जैसे कहते हैं ना कि जितनी हमें ज़रूरत होती है उससे ज़्यादा हमें कहीं दे देता है, या एक जैसे कहते हैं ना एक चीज़ें बैलेंस हो जाती हैं, कहीं से हम कुछ मांगते हैं ईश्वर से और वो हमें दे देता है, तो उसका करना क्या है? अबंडेंस, माँ लक्ष्मी की असीम कृपा आपके ऊपर होने वाली है यहाँ पर, ठीक है। तो उसको जैसे कहते हैं ना कि लक्ष्मी आती है तो लक्ष्मी की क्या उसकी एक पैसा आता है हमारे पास, तो उसके लिए डेफिनेटली प्लान करते हैं ना हम, इसको आ, कितना कहाँ पर डिवाइड करते हैं ना हम, मैनेज करते हैं ना हम कि हाँ इस तरीके से प्लानिंग करना है अब यहाँ पर, ताकि आने वाले टाइम में आ, उसको जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे हम रणनीति के तहत चलते हैं, प्लानिंग के तहत चलते हैं, तो फिर हमें फ्यूचर में हमें वो चीज़ें डबल ट्रिपल होते हुए मुझे नज़र आती हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह का ही मैं यहाँ पर देख रही हूँ। फाइनेंशियली ग्रोथ है यहाँ पर आपकी, तो उसके लिए आपको प्लानिंग करने के लिए बोला जा रहा है। कुछ ऐसी जगह आप लगाओ अपनी जैसे पैसे को या मनी को जो डबल ट्रिपल होकर आपके पास आ सके, गलत तरीके से नहीं, ठीक है। बहुत सोर्स हैं, बहुत रास्ते हैं, तो आप देखो उस चीज़ को, ठीक है। एंड देखते हैं पाइल नंबर टू क्या रणनीति आपको बनाने के लिए बोला जा रहा है।
प्रॉपर्टी से रिलेटेड मुझे ऐसा लग रहा है ना कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, या आपको कोई प्रॉपर्टी का जैसे इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट करना चाहते हो आप प्रॉपर्टी में, तो उसकी वजह से वहाँ पर भी आपको बहुत प्रॉफिट होने वाला है। ओके, टू कार्ड्स एकदम ही आए हैं, मैं लूँगी। ओके, यहाँ पर है temperance and six of cups. Yes, ये मतलब एक सबसे बड़ी बात मैं यहाँ पर देख रही हूँ, जो कि मैंने नंबर से आपको बोला था यहाँ पर नंबर सेवन, ठीक है। नंबर सेवन आप पे ना सबसे बड़ी बात है कि आप बहुत ज़्यादा बैलेंस आप कर रहे हो, बहुत बहुत बैलेंस एनर्जी आपकी यहाँ पर, ठीक है। एक जैसे कहते हैं ना कि एक ध्यान, मुझे ऐसा लग रहा है कोई मेडिटेशन करता है, ध्यान करता है, बहुत ईश्वर की प्रार्थना आराधना करता है और उसकी जो विश होती है वो पूरी कर दी जाती है, ठीक है। किसी भी चीज़ को जैसे आप मांग रहे थे, तहे दिल से मांग रहे थे या बहुत कुछ ऐसा मांग रहे थे आप अपने परमेश्वर से, परमात्मा से मैनिफेस्ट कर रहे थे मन ही मन में, जो कुछ भी आप कर रहे थे, मैं सच बताऊं यहाँ पर वो आपका मैनिफेस्टेशन जो कि मैंने इस कार्ड से भी बोला था वो पूरा होने वाला है आपका यहाँ पर, ठीक है। आपको कुछ ऐसे आ, कुछ ऐसे ऑफर्स आपकी तरफ आ रहे हैं यहाँ पर जो मतलब अनएक्सपेक्टेड हो सकते हैं आपके लिए, जो उम्मीद से बाहर हो सकते हैं, सोच से बाहर हो सकते हैं आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप है ना बहुत बहुत चीज़ों को आप इस तरीके से आप रणनीति बनाने वाले हो आप अपनी लाइफ में और अपने माइंड में कि आप जैसे सबसे बड़ी बात क्या होती है, हमें अपने आप को बैलेंस करना, ठीक है। जब हम अपने आप में बैलेंस करते हैं तो हमारे माइंड में भी एक ठहराव आता है, एक शांति को हम महसूस कर पाते हैं। और वही वही सबसे बड़ी बात है कि वहीं पर आपने अपने आप पर काबू किया है, ठीक है। तो ये एक जब कहते हैं ना कि हमारे अंदर जब एक सेटिस्फेक्शन किसी चीज़ का आ जाता है, ठीक है, सरेंडर कर देते हैं हम कहीं ना कहीं कुदरत को, तो वो जो हम चाहते हैं फिर वो देता ज़रूर है और वो दे रहा है। ये एक ट्रिपल का साइन है यहाँ पर, इतना इतना दे रहा है वो कुदरत आपको कि हर चीज़ में बरकत है आपकी यहाँ पर, हर चीज़ में बरकत देख रही हूँ और उसी के लिए आपको रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कोई यहाँ पर एंजल्स के बहुत ज़्यादा नज़दीक है, एंजल से बहुत ज़्यादा प्रेयर करते हो, प्रार्थना करते हो, ठीक है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि पास्ट में शायद प्रॉपर्टी से रिलेटेड या कुछ ऐसा, जैसे कहते हैं ना कि आपको हीलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ी होगी, तो एंजल्स ने आपको हील भी करा है।
एंजल्स आपको यहाँ पर इतना दे रहे हैं, इतना दे रहे हैं, मैं सच बताऊँ कि आपको आपको पता भी नहीं चलेगा। एंजल्स की तरफ से आपको बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिल रही है, बहुत प्यार मिल रहा है। सबसे बड़ी बात है कि आप बैलेंस कर रहे हो आप अपनी सिचुएशन को, और जब हर चीज़ हमारी बैलेंस हो जाती है, आप खुद बैलेंस हो और आप बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो यहाँ पर, और वो हो जाती है, तो बहुत कुछ हमारी लाइफ में सब कुछ बराबर हो जाता है यहाँ पर। ओके, और जब हम जो चाहते हैं हमारी वो विश कंप्लीट हो जाती है, तो डेफिनेटली उसके लिए हमें कुछ रणनीति बनानी पड़ती है। तो आपको वही बनाना है कि बहुत कुछ आपकी लाइफ में बदल रहा है यहाँ पर। बहुत आप ऐसे पर्सन हो, बहुत स्पिरिचुअल हो, लविंग हो, केयरिंग हो, बहुत प्योर हो आप यहाँ पर। दूसरों को देना आपको बहुत पसंद आता है, दूसरों की हेल्प करना, दूसरों से मतलब बिना पक्षपात किए, बिना सोच विचार से हेल्प करना, बस वो तो एक जैसे कहते हैं ना कि जब एक सच्ची आत्मा जब ईश्वर से मांगती है, ईश्वर से जुड़ती है, तो डेफिनेटली उसकी सारी विश ज़रूर पूरी होती है। तो आपको भी वही दिया जा रहा है। आपकी प्योरिटी के तहत, आपकी सच्चाई के तहत एंजल्स आपको इतना दे रहे हैं कि उसके लिए आपको रणनीति बनाने की ज़रूरत है भाई, बहुत ज़्यादा यार, बहुत रणनीति आपको देखो यहाँ पर यही बनानी है कि अब आपको इतना लाइफ में इतनी ब्लेसिंग्स आ रही है, इतनी खुशियाँ आ रही है, तो किसको दे रहे हो, कहाँ दे रहे हो आप, कैसे पर्सन में बांट रहे हो, तो थोड़ा सा ये सोच विचार कर आपको करने की ज़रूरत है, ठीक है। कोई अगर जैसे कहते हैं ना कि कोई अगर हेल्प मांगने आ रहा तो हेल्प करो, लेकिन इतनी भी मत करो कि किसी की कि आपका फिर से खाली हो जाए। एक टाइम पे खाली हुआ था आपका, कुछ भी नहीं था, लेकिन एंजल्स फिर से सब कुछ आपकी लाइफ में देने वाले, प्रेम दे रहे हैं, वो अबंडेंस दे रहे हैं यहाँ पर, बहुत कुछ जैसे ऐसा ऐसा दे रहे हो आप सभी को जो आपके पास इस टाइम पर मौजूद है। तो उसके लिए आपको रणनीति बनाने की ज़रूरत है। द लवर्स, ये डेफिनेटली मतलब कुछ ऐसे ऐसा पास्ट में कुछ ऐसे रिलेशन से रिलेटेड या किसी जैसे कहते हैं ना कि चीज़ें हमारी ऐसी हुई थी जो हमें बहुत आगे तक लेकर चली जाती हैं।
लाइफ को हमें जैसे आ, जैसे जाना कहीं और होता है लेकिन चले कहीं और जाते हैं हम, वो चीज़ें समझ में ही नहीं आती कि क्यों हुआ, किस लिए हुआ, ठीक है। तो उसका रीज़न जो होता है ना, हमें पास्ट में जाकर समझ में आता है। जब हम किसी से दूर होते हैं तो उसका रीज़न हमें पास्ट में जाकर समझ में आता है कि एक्चुअल में हुआ क्यों था, किस लिए हुआ था। कभी-कभी किसी से दूर हटना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। तो कुदरत आपको यहाँ पर, आपके परमेश्वर आपको यहाँ पर अब ये रणनीति बनाने के लिए बोल रहे हैं कि जो, जो आपकी खुशियाँ आपसे दूर हुई थी वो वापस आपकी तरफ आ रही हैं। अब आपको उन खुशियों को किसके साथ शेयर करना है, कैसे करना है और क्यों करना है, इसकी प्लानिंग तो आपको बनानी पड़ेगी। ओके, नाइट ऑफ कप्स, नहीं sorry, ten of swords, nine of swords है ये, और नाइट ऑफ वैंड्स। देखो यहाँ पर रणनीति आपके लिए ये बनाने के लिए बोला जा रहा है कि पास्ट में बहुत कुछ चीज़ों को आपने जैसे फेस करा है, बहुत फेस करा है, हर चीज़ को फेस करा है। अब दोबारा से वो चीज़ें रिपीट ना हो आपके साथ में। मतलब आपने एक टाइम पे शायद इतना दिया, इतना दिया कि आप खुद ही खाली हो गए थे। यहाँ पर फाइनेंशियली भी मैं बात कर रही हूँ, इमोशनली भी मैं बात कर रही हूँ, रिलेशन से रिलेटेड भी मैं बात कर रही हूँ। अपने आप को कभी इतना जैसे कहते हैं ना, दूसरों के ऊपर डिपेंड इतना मत बनाओ कि दूसरा हमें चीट करके चला जाए, इमोशनली हर्ट करके चला जाए, या हमारे कोई इत, हमारे ऊपर कोई इतना हावी हो जाए कि हम खुद अपने आप को भूल जाए या खुद हमें अपना ही ध्यान ना रहे। इस हद तक कभी भी चीज़ों को, मतलब एक अपनी चीज़ों को, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपनी हर चीज़ को बहुत जल्दी शेयर कर देते हो आप दूसरों के साथ, चाहे अपनी दिल की बातें ही क्यों ना हो, चाहे अपनी घर की बातें ही क्यों ना हो, चाहे किस तरह की भी बातें क्यों ना हो। एक टाइम पे किया है आपने, बहुत किया है, और उसका परिणाम आपको क्या मिला? उसका परिणाम ज़ीरो मिला है आपको। तो कुदरत आपको यहाँ पर, आपका परमेश्वर आपको यहाँ पर अब ये रणनीति बनाने के लिए बोला जा रहा है कि बच्चे, मैं तो वापस से तुम्हें दे रहा हूँ चीज़ों को, पावरनेस दे रहा हूँ, रिलेशन दे रहा हूँ, प्रॉपर्टी से रिलेटेड दे रहा हूँ। बहुत जैसे वो आप खुद ऐसे हो कि देने में ज़्यादा विश्वास करते हो आप, ठीक है, देने वालों में से हो आप यहाँ पर, लेकिन लोग बाग आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं, मुखौटा ओढ़कर आपके सामने आते हैं और आप समझ नहीं पाते हो। लेकिन आप स्पिरिचुअल बहुत हो, आध्यात्मिक बहुत हो आप यहाँ पर।
लेकिन अब आपको रणनीति बनानी पड़ेगी, अब आपको प्लान करना पड़ेगा कि किस पर्सन के साथ आपको कैसा व्यवहार करना है, कैसे देने की ज़रूरत है, ठीक है, ताकि अब आप मूर्ख ना बनो और आप अब मतलब एक जैसे कहते हैं ना मासूम हो, तो ऐसे मत रहो कि लोग बाग उसका फ़ायदा उठाकर चले जाएं। आपका कोई पर्सन आपसे दूर हुआ तो आप ये टेंशन मत लो कि वो दूर है या बिल्कुल अलग हो गया है, नहीं, वो अलग नहीं हुआ है। कहते हैं ना कि एंजल्स कभी-कभी कुछ चीज़ें हमें समझाने के लिए करते हैं, हमें बताने के लिए करते हैं, किसी का सच हमारे सामने लाने के लिए करते हैं। और जब आप सच जान लेते हो, समझ लेते हो, ठीक है, तो फिर वो वापस आपकी लाइफ में आ जाता है। बहुत स्पिरिचुअल हो आप यहाँ पर। कुछ, कुछ आपकी लाइफ में ऐसा हुआ था आ, जिसकी वजह से आपने बहुत, जैसे परमात्मा से जुड़े हो आप यहाँ पर, परमात्मा से प्रेयर करिए, प्रार्थना करिए आपने, जैसे कहते हैं ना कि हर चीज़ को समर्पण करा है आपने परमात्मा को, और आपका ईश्वर आपको वो चीज़ें दे रहा है, रिपीट में दे रहा है आपको। लेकिन रणनीति आपको यहाँ पर यही बनानी है अब कि आप पहले की तरह से कोई काम ऐसा नहीं करना आपको। अब अपनी चीज़ों को जैसे कहते हैं ना, अपनी चीज़ों को आप खुद ही अपनी चीज़ों के केयर टेकर हो, सोच समझ कर आप थोड़ा सा विचार करके दो किसी को भी जो कुछ भी दे रहे हो, चाहे अपना खुद का हीलिंग ही क्यों ना दे रहे हो, प्रेम ही क्यों ना दे रहे हो, या अपनी पैसा मनी कुछ भी है भाई, यहाँ पर रणनीति आपको यही बनाने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है। And thank you, yes, thank you. Clinging to the past, yes. देखो पास्ट की जितनी भी आपकी एक बर्डन था, एक स्ट्रेस थी किसी पर्सन को लेकर, कुछ ऐसे इश्यूज थे आपकी लाइफ में, ठीक है, तो उन्हें कैसे, वो तो निकल रहे हैं आपकी लाइफ से, ठीक है, उन्हें कैसे निकालना है और कैसे निकलेंगे वो, और निकलेंगे ज़रूर। तो सब कुछ जैसे वो हट रहा है आपके ऊपर से, वो बर्डन हट रहा है आपकी लाइफ से, और जिसका नहीं है उसको ये रणनीति कि इसको कैसे क्लियर किया जाए। पास्ट लिव्स, यस, पास्ट का कोई पर्सन है आपका भाई, तो रणनीति आपको बनाने की ये ज़रूरत है कि अब आपको जैसे जो पास्ट में जो कुछ भी हुआ आपके पास साथ, वो दोबारा ना दोहराओ आप।
द मास्टर, आप खुद ही मतलब आपकी सबसे बड़ी बात यह है कि आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो, इंट्यूटिव पर्सन हो, आपको खुद को पता चल जाता है, ठीक है। अब आपको पता चलेगा, मैं सच बताऊँ, पहले पता नहीं चलता होगा, लेकिन अब आपको पता चलेगा कोई पर्सन किस इंटेंशन से आपके नज़दीक आ रहा है, वो क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है। अब आप उसको रणनीति उसके लिए तहत बनाओगे आप कि मुझसे किससे मिलना है, किससे बात करनी है, किससे व्यवहार रखना है, किससे रिलेशन रखना है, क्योंकि आपको सब समझ में आ चुका है अब यहाँ पर, ठीक है। और उसी के लिए आपको रणनीति यहाँ पर बनाने के लिए बोला जा रहा है। भाई मेरे सब्सक्राइबर तो प्रेम के मारे हैं, या तो ईश्वर के या अपने उसके। <laughs> किसी को ईश्वर का प्रेम चाहिए, किसी को किसी का चाहिए। <laughs> लेकिन मैं एक बात बताऊं आपको कि ईश्वर ने जो कुछ भी करा है ना आपके साथ, आपको सही करा है, वरना आप अपने आप को पहचान नहीं पाते। आप कितने प्योर हो, कितने सच्चे हो, कितनी इंट्यूशन आपकी हाई है, कितना कुछ कर सकते हो आप, एंजल से कनेक्ट हो सकते हो आप यहाँ पर, ये समझ ही नहीं पाते। और वो बहुत सही हुआ आपके लिए। Okay, angel of strength, angels आपको यहाँ पर पता है अब इतनी इतनी स्ट्रेंथ दे रहे हैं, इतना आपको पावरफुल बना रहे हैं, ऐसा दिमाग दे रहे हैं और ऐसी इंट्यूशन आपको दे रहे हैं कि अब आपको कोई फ़ायदा नहीं उठा सकता। हम्म, कतई भी नहीं। क्योंकि जितने आप मतलब वो कहते हैं ना कि दिल वाले हो, उतने आप बहुत कहते हैं ना कि जब अगर प्यार में हो तो जान ले लो, अगर धोखाधड़ी है या हमारे साथ गलत हुआ है फिर आप उसको नहीं छोड़ने वाले हैं। हम्म, फिर तो उसको जैसे कहते हैं ना, अम, बस हो चुका। <laughs> आपको मुझे ऐसा लग रहा है ना गलत चीज़ें सहन नहीं है, तो अब आपको रणनीति वही आपके लिए खुद के लिए बनाने की ज़रूरत है कि आगे क्या करना है आपको। द थिंकिंग मैन, यस, सोच विचार करो कि आगे क्या करने की ज़रूरत है, थोड़ी सी नॉलेज लो, थोड़ा सा ज्ञान अर्जित करो, थोड़ा सा विचार करो अपने ऊपर, ठीक है, ताकि आप, अम, ताकि आप अपनी लाइफ में आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ सको।
किसी के लिए यहाँ पर है कि एंजल्स ने किसी को बहुत बहुत जैसे कि समझाया है, ज्ञान दिया है, उसकी जैसे कहते हैं ना ज्ञान चेतना, उसके विजडम, उसकी नॉलेज से कनेक्ट करवाया, उसको असली पावर में लेकर आए हैं। अब रणनीति आपको ये बनानी है कि जो पास्ट में हो चुका है दोबारा वो मेरे साथ ना हो, तो उसके लिए आपको क्या करने की ज़रूरत है। बस कभी आप अपने आप को भूलना मत कि आप कौन हो यहाँ पर। द मेन ओनली हार्ट, मैं कह रही हूँ ना आपको, आप तो भाई नहीं, सॉरी मैं भी ऐसी हूँ। <laughs> ये हो आप, मतलब दिल फेक, किसी के ऊपर भी जल्दी विश्वास कर लेना, किसी के ऊपर भी बहुत जल्दी जैसे सबको अपने जैसा समझ लेना, सब मेरे जैसे प्योर हैं, जब सब मेरे जैसे सच्चे हैं, और जब लगती है ना दिल पे वार होता है ना, पता चलता है अरे ये तो डबल फेस लेके घूम रहा था बंदा। हाँ, तो अब रणनीति आपको क्या बनानी है, अब आपको इमोशनल फुल नहीं बनना है, अब आपको अपनी स्ट्रेंथ में रहना, अपनी पावर में आपको रहने की ज़रूरत है, ठीक है। कोई बहुत ज़्यादा बैलेंस हो चुका है भाई, अपने आप से कनेक्ट हो चुका है, बहुत अपने ऊपर काम कर चुका है वो, इसीलिए एंजल्स ने आ, सब कुछ क्लीन कर चुके हो वहाँ पे और बहुत दे चुका है। अब रणनीति आपको ये बनानी है कि अब आपको बहुत मतलब अपनी अपनी इंट्यूशन के साथ कनेक्ट होने की ज़रूरत है। सेकंड चक्रा आर्केंजल यूरियल, इमोशनल तो बहुत हो आप, मतलब वो कहते हैं ना कि कोई किसी को कहाँ से तोड़ सकता है। आपकी सबसे बड़ी कमजोरी क्या थी? आपकी सबसे बड़ी कमजोरी थी कि आप है ना बहुत जल्दी भावनाओं में बहने वाले हो। इतना जल्दी आप भावनाओं में बह जाते हो ना कि कोई झूठ मूठ का भी आपके सामने थोड़ा सा भी ड्रामा करेगा ना तो उसको सच मानते हो आप। रणनीति आपको यहीं पे यही बनानी है कि अब आगे से देखना है, क्योंकि और देखोगे भी, क्योंकि आप आप कनेक्ट हो चुके हो, इंट्यूशन आपको बहुत ज़्यादा गाइड करेगी, एंजल्स आपको बहुत ज़्यादा गाइड करेंगे यहाँ पर, ठीक है। एंड uh, मैं चक्रा से लूँगी। Thank you universe, thank you so much. Hmm देखो एंजल्स ने तो आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करा है भाई, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा। जितना बैलेंस में बैठे हुए हो ना आप, वो एंजल्स और आपके परमेश्वर की हेल्प से, ठीक है। सेल्फ वर्थ रणनीति आपको यही बनानी है कि अब आप मतलब अपनी आप लाइफ में कैसे आगे बढ़ सकते हो। आपके कुछ सपने हैं, कुछ ड्रीम्स हैं आपके, तो उन्हें कैसे अचीव करना है। यहाँ पर सिर्फ आपको अपनी ही चीज़ों पर फोकस लगा के रखना है, ना कि दूसरों के साथ। आपको अपने काम से काम रखना है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल रिश्ते ख़त्म कर दो, नहीं, हर चीज़ को जैसे बैलेंस किया जाता है ना, वही आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप अब अपनी स्ट्रेंथ में आ चुके हो, अपनी पावर में आ चुके हो। यहाँ पर डिस्कवरी रणनीति आपको अपने कुछ नया करने के लिए बनानी है, क्योंकि यहाँ पर अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपने ऊपर विश्वास नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। आपका रूट चक्रा ब्लॉक हो, ब्लॉक था तो वो यहाँ पर ओपन हो रहा है, हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है यहाँ पर। यस, रणनीति आपको यहाँ पर यही बनानी है कि अब जो कुछ आपकी लाइफ में सब कुछ नया हो रहा है तो पास्ट की गलतियों को दोबारा ना दोहराओ। अच्छा खासा सबक तो आपको मिल चुका है। एंजल आपको, आपका परमेश्वर आपको बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड कर रहे हैं नई ज़िंदगी के लिए, नई शुरुआत के लिए, ठीक है। कि आपको अपनी लाइफ में कुछ करना है, आपको आपकी लाइफ के कुछ लाइफ पर्पस हैं तो उनकी तरफ जाओ, उनके लिए प्लानिंग करो, उनके लिए रणनीति बनाओ, उनके लिए नॉलेज गेन करो। उन्हीं के लिए आपको स्ट्रेंथ में लाया गया है, आपको अपनी पावर्स में लाया गया है। ओके, तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please please like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।